दिखाइए कंप्यूटर जी पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, सर्वप्रथम Modem का आविष्कार किस कंपनी द्वारा किया गया? Apple Computer Incorporation, Digital Equipment Corporation, Wang Laboratories Limited, A T and T Corporation. सोचिए आप लोग राइट आंसर क्या होगा इसका। Modem का आविष्कार किस कंपनी द्वारा किया गया? देखिए इसका राइट आंसर होगा A T and T Corporation. इसकी फुल फॉर्म है American Telephone and Telegraph Corporation. ठीक है, और Modem का आविष्कार नाइनटीन सिक्सटी टू में बेल एक सौ तीन ने A T and T Corporation के साथ किया था। चलिए राइट आंसर चेक करते हैं। दिखाइए कंप्यूटर जी, ये देखिए राइट आंसर है इसका A T and T Corporation. चलिए बढ़ते हैं आगे। सभी को नमस्कार, मैं Sohan Aloria आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel R P computer education में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मेरी कंप्यूटर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की एक सीरीज चल रही है, उसी सीरीज में एक नया क्विज दोबारा से मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करता हूं हमारे क्विज को। देखिए अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, एक प्रकार के सॉफ्टवेयर जिनका उपयोग निःशुल्क किया जा सकता है, open source software, off source software, smartware और मलवेयर। सोचिए आप लोग राइट आंसर क्या होगा। एक प्रकार के सॉफ्टवेयर जिनका उपयोग निःशुल्क किया जा सकता है। देखिए इसका राइट आंसर होगा ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर। इसका राइट आंसर होगा ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर। जैसे ओ बी एस है, आप वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए अगर आप ओ बी एस सॉफ्टवेयर का यूज़ करते हैं तो ओ बी एस भी एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। चलिए राइट आंसर चेक करते हैं इसका। ये देखिए इसका राइट आंसर है ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, Groupware क्या है? हार्डवेयर, नेटवर्क, सॉफ्टवेयर या फर्मवेयर। Groupware क्या है? हार्डवेयर, नेटवर्क, सॉफ्टवेयर या फर्मवेयर। सोचिए आप लोग राइट आंसर क्या होगा। देखिए Groupware क्या है? एक सॉफ्टवेयर है। Groupware क्या है? एक सॉफ्टवेयर है। चलिए राइट आंसर चेक करते हैं। दिखाइए कंप्यूटर जी, ये देखिए राइट आंसर क्या है इसका? सॉफ्टवेयर। चलिए आगे बढ़ते हैं।
देखिए अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, पूरी तरह से परस्पर जुड़े नेटवर्क टोपोलॉजी का वैकल्पिक नाम है मैश, ट्री, रिंग और स्टार। पूरी तरह से परस्पर जुड़े नेटवर्क टोपोलॉजी का वैकल्पिक नाम है मैश, ट्री, रिंग और स्टार। सोचिए आप लोग राइट आंसर। देखिए इसका राइट आंसर होगा मैश टोपोलॉजी। चलिए राइट आंसर चेक कर लेते हैं। ये देखिए राइट आंसर है इसका मैश टोपोलॉजी। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, निम्न में से कौन सा एक ईमेल क्लाइंट नहीं है? Google, Yahoo, Gmail, Rediff. निम्न में से कौन सा एक ईमेल क्लाइंट नहीं है? सोचिए आप लोग राइट राइट आंसर क्या होगा इसका। देखिए इसका राइट आंसर होगा गूगल। याहू, जीमेल और रेडिफ क्या है? ईमेल क्लाइंट सर्विसेज हैं। ठीक है, गूगल एक सर्च इंजन है और उसकी एक सर्विस सर्विस है आपकी जीमेल। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा आपके गूगल। चलिए राइट आंसर भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए राइट आंसर है इसका गूगल। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, विंडोज साउंड फाइल का एक्सटेंशन होता है dot W A V, dot S I T, dot W P D, dot D I F. Windows sound file का एक्सटेंशन, विंडोज की जो साउंड फाइल्स होती हैं उनका एक्सटेंशन क्या होता है? देखिए इसका राइट आंसर होगा डॉट डब्ल्यू ए वी। देखिए इसकी फुल फॉर्म है वेव फॉर्म। ठीक है, इसे उन्नीस सौ इक्यानवे में माइक्रोसॉफ्ट ने आई बी एम कंपनी के साथ मिलकर विकसित किया था। ठीक है, चलिए राइट आंसर भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए राइट आंसर है इसका डॉट डब्ल्यू ए वी। चलिए आगे बढ़ते हैं आगे। तो अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, एम एस वर्ड में मैनुअल लाइन ब्रेक के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? एम एस वर्ड में मैनुअल लाइन ब्रेक के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? Control enter, alt enter, space enter और शिफ्ट एंटर। सोचिए आप लोग राइट आंसर क्या होगा इसका।
एम एस वर्ड में मैनुअल लाइन ब्रेक के लिए? देखिए इसका राइट आंसर होगा शिफ्ट प्लस एंटर। चलिए राइट आंसर चेक करते हैं। ये देखिए इसका राइट आंसर है शिफ्ट प्लस एंटर। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है आप सभी के लिए, एक कंप्यूटर नेटवर्क पर एक केंद्रीय सर्वर है। एक कंप्यूटर नेटवर्क पर एक केंद्रीय सर्वर है जो जुड़े हुए ग्राहक को सर्वर के भंडारण क्षमता तक पहुंचने में सक्षम बनाता है। ऑप्शन है आपके पास web server, application server, print server और फाइल सर्वर। सोचिए आप लोग राइट आंसर। एक सर्वर, एक केंद्रीय सर्वर जो जुड़े हुए ग्राहक को सर्वर की भंडारण क्षमता तक पहुंचने में सक्षम बनाता है। देखिए इसका राइट आंसर होगा फाइल सर्वर। चलिए राइट आंसर चेक करते हैं। दिखाइए कंप्यूटर जी। ये देखिए राइट आंसर है इसका फाइल सर्वर। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो अगला क्वेश्चन है आप लोग आप सभी के लिए, कौन सा सर्वर Web Server को हमलों से बचाता है और प्रदर्शन और विश्वसनीयता लाभ प्रदान कर सकता है? ऑप्शन है आपके पास closed proxy, open proxy, reverse proxy, दोनों ए और बी। सोचिए आप लोग राइट आंसर। कौन सा Web Server है, कौन सा सर्वर Web Server को हमलों से बचाता है, प्रोटेक्ट करता है उसको? सोचिए आप लोग राइट आंसर। देखिए इसका राइट आंसर होगा रिवर्स प्रॉक्सी। चलिए राइट आंसर भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए इसका राइट आंसर है रिवर्स प्रॉक्सी। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है आप सभी के लिए, एम एस डॉस में अन्य डायरेक्टरीज या डिस्क में स्थित फाइल्स तक एक्सेस प्रदान करने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है आपके पास tree, C D, path, D I R. सोचिए आप लोग राइट आंसर क्या होगा इसका। एम एस डॉस में अन्य डायरेक्टरीज या डिस्क में स्थित फाइल्स तक एक्सेस प्रदान करने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है? देखिए इसका राइट आंसर होगा पाथ। चलिए राइट आंसर चेक कर लेते हैं। ये देखिए इसका राइट आंसर है पाथ। चलिए बढ़ते हैं आगे।
तो अगला क्वेश्चन है आप सभी के लिए, वे कौन से इनपुट डिवाइस है जो स्रोत दस्तावेजों से कंप्यूटर सिस्टम में सीधे डेटा प्रविष्टि को सक्षम करते हैं? वे कौन से इनपुट डिवाइस हैं जो स्रोत दस्तावेजों से कंप्यूटर सिस्टम में सीधे डेटा प्रविष्टि को सक्षम करते हैं? ऑप्शंस आपके पास डेटा पुनर्प्राप्त करने वाले उपकरण, डेटा स्कैनिंग डिवाइस, डेटा प्राप्त करने वाले उपकरण, डेटा प्राप्त करने वाले उपकरण और सिस्टम एक्सेस डिवाइस। सोचिए आप लोग राइट आंसर क्या होगा इसका। देखिए इसका राइट आंसर होगा डेटा स्कैनिंग डिवाइस। चलिए राइट आंसर चेक करते हैं। ये देखिए राइट आंसर इसका डेटा स्कैनिंग डिवाइस। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है आप सभी के लिए, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में और इसके विपरीत परिवर्तित करता है? ऑप्शन है आपके पास स्विच, Modem, ब्रिज और राउटर। निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में और इसके विपरीत परिवर्तित करता है? सोचिए आप लोग राइट आंसर। देखिए इसका राइट आंसर होगा Modem. Modem आपका एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में और डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में चेंज करता है। चलिए राइट आंसर भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए राइट आंसर है इसका Modem. चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है आप सभी के लिए, वह नेटवर्क टोपोलॉजी जिसमें प्रत्येक नोड केवल अपने निकटतम पड़ोसियों से जुड़ा होता है कहलाती है। ऑप्शन है आपके पास स्टार, बस, रिंग और मैश। सोचिए आप लोग राइट आंसर। वह नेटवर्क टोपोलॉजी जिसमें प्रत्येक नोड केवल अपने निकटतम पड़ोसियों से जुड़ा होता है। देखिए इसका राइट आंसर होगा रिंग टोपोलॉजी। चलिए राइट आंसर भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए इसका राइट आंसर है रिंग टोपोलॉजी। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है आप सभी के लिए, निम्नलिखित में से कौन सा संदर्भ मॉडल इंटर नेटवर्किंग के लिए उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है आपके पास T C P, relay, O S I और इंटरनेट। सोचिए आप लोग राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा संदर्भ मॉडल नेटवर्किंग के लिए मॉडल इंटर नेटवर्किंग के लिए उपयोग किया जाता है? देखिए इसका राइट आंसर होगा ओ एस आई मॉडल।
इसकी फुल फॉर्म होती है ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन। चलिए राइट आंसर भी चेक करते हैं। ये देखिए, इसका राइट आंसर है ओ एस आई। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प लोकल एरिया नेटवर्क और इंटरनेट के बीच आपकी सुरक्षा के रूप में कार्य करता है? ऑप्शन है आपके पास S Q L injection, firewall, hashing और क्रॉस सर्वर स्क्रिप्टिंग। सोचिए आप लोग राइट आंसर। आपकी लैन और इंटरनेट के बीच में आपकी प्रोटेक्शन कौन करता है? देखिए इसका राइट आंसर होगा फायरवॉल। चलिए राइट आंसर चेक करते हैं। ये देखिए इसका राइट आंसर है फायरवॉल। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं। और अगर आप किसी ऐसे कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें कंप्यूटर साइंस के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो उसके लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें हम डेली कंप्यूटर के जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं वो उसमें अपलोड करते रहते हैं। तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करें। इसी के साथ thanks for watching.